जय हिंद दोस्तों, welcome back to JayantVlogs। मेरा नाम है जयंत श्रीवास्तव और आप सभी का स्वागत है JayantVlogs के YOUTUBE CHANNEL- में। आज की इस video में हम लोग जानेंगे CashFree के बारे में कि किस तरह से आप CashFree के ऊपर अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो और अपनी वेबसाइट के अंदर payment gateway को एक्टिवेट करा सकते हो। रुको रुको रुको, CashFree क्या आपने इस नाम को पहले सुना था? नहीं सुना था तो सुन लो, सुना था तो शायद आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि मैं CashFree कुछ फ्री देने वाली एप्लीकेशन या वेबसाइट के बारे में बता रहा हूँ, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। CashFree एक इंडियन payment gateway है जो कि just like other payment gateways जिसमें कि आपका रेजर पे आता है, इंस्टामोजो आता है, कई सारे पेमेंट गेटवेज ऑलरेडी अवेलेबल है मार्केट में, उन्हीं के जैसा एक अनदर payment gateway है। और उनसे अगर थोड़ा हट कर मैं बताऊं तो ये एक तरह का ऐसा payment gateway है जो कि आपको बल्क पेमेंट को इंस्टेंटली डिस्ट्रीब्यूट करने में मदद करता है। बाकी पेमेंट गेटवेज जो है वो पेमेंट लेने में आपकी मदद करते हैं, लेकिन ये डिस्ट्रीब्यूट करने में भी मदद करता है। तो ये थोड़ा सा हट कर या कॉम्बो पैक आप कह सकते हो, उस टाइप का एप्लीकेशन है। और सच्चाई ये है कि पेमेंट गेटवे सारे एक जैसे ही होते हैं, सबकी फ़ीस में पॉइंट फाइव, पॉइंट टू या एक, एक परसेंट का अंतर होगा, इससे ज़्यादा अंतर आपको नहीं मिलेगा। तो इससे पहले भी मैंने वीडियोस आपके लिए कई सारे बनाए थे जिसमें मैंने आपको रेजर पे की रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को बताया था, साइन अप प्रोसेस को, इंस्टामोजो को भी बता रखा है और पेपाल को भी बता रखा है। और ये एक अनदर पेमेंट गेटवेज है जो कि उन्हीं के कंपटीटर है, उन्हीं के टक्कर का है, बहुत ही चल रहा है अभी ये भी। तो CashFree का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो अपने बिजनेस की और अपनी वेबसाइट के अंदर इम्प्लीमेंट कराने के लिए, या फिर अपनी वेबसाइट या एप्लीकेशंस के अंदर इसे as a payment gateway add कराने के लिए। तो video को शुरू करूँ उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट किया, यदि अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिए, जिससे जब भी मैं कोई वीडियोस को डालूंगा तो आपको इसकी अपडेट हमेशा मिलती रहेगी। और लाइक शेयर कमेंट करना वीडियोस को मत भूलिएगा। तो दोस्तों एक सिंपल वर्ड में अगर हम बात कर लें कि what is payment gateway, तो मैं पिछले तीन वीडियोज़ में भी ये चीज़ बता रखा हूँ, तो एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि payment gateway एक सिंपली एक मोड होता है। आ, आप उसे कह सकते हो कि आपके, आपने एक, एक थर्ड पार्टी को अपॉइंट किया है जो आपके एवज में पैसे को लेता है और आपके बैंक में डाल देता है, ठीक है। So payment gateway simply a medium through which you transfer your money, you get your money from your customer, और आप उसको अपने वेबसाइट के अंदर, अपने बैंक के अंदर अपने सेटल कर कर आप उसे यूज़ करते हो in return of few percent fees, ठीक है। लाइक दो परसेंट हो सकता है, तीन परसेंट हो सकता है। तो क्या फीसेज हैं, क्या कुछ नहीं है, हम इसके ऊपर भी बातें कर लेंगे आगे। बहुत पसीने हो गए यार, देख लो। चलो चलते हैं और इसकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को देखते हैं। video बहुत ज़्यादा लंबा नहीं बनाएंगे, लेकिन इस video में इतना आपको ज़रूर विश्वास दिलाते हैं कि इसको आप पूरा देख लीजिएगा। तो CashFree से रिलेटेड कोई इश्यूज़ आपके मन में नहीं रह जाएगा और रजिस्ट्रेशन आप बहुत ही आसानी से घर बैठे बिना किसी को कमेंट किए, बिना किसी की हेल्प मांगे आप बहुत ही आराम से अपने आप से ये कर जाओगे। और यदि फिर भी कोई दिक्कत आती है तो I am always here, आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो कर लो, INSTAGRAM पे मैसेज कर सकते हो, और मेरा व्हाट्सअप सपोर्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा, तो आप मेरे व्हाट्सअप पे भी मुझे ईमेल मैसेज भेज सकते हो कांटेक्ट करने के लिए, ईमेल भी कर सकते हो। All are given in the website, in your description. और uh, Email support always available, cooljain dot Srivastava ninety two at the rate of Gmail dot com. चलो चलते हैं और करते हैं रजिस्ट्रेशन CashFree के ऊपर आपके लिए सिर्फ। तो दोस्तों हम लोगों ने ओपन कर लिया अपना ब्राउज़र और अब मैंने सर्च भी कर लिया। सिंपली आपको गूगल पे आकर सर्च कर लेना है CashFree, और CashFree की पहली वेबसाइट ही ओपन हो जाएगी। जैसे प्रीवियस video में मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि आप कैसे पेपाल पे रजिस्ट्रेशन करोगे, कैसे रेजर पे पे करोगे, कैसे इंस्टामोजो के ऊपर करोगे, और जितने भी और भी गेटवेज हैं उन सब के ऊपर धीरे धीरे मैं वीडियोस बना रहा हूँ। रिसर्च करने के बाद उन पे ही वीडियोस बनाऊँगा जो आपके लिए बढ़िया होंगे, ठीक है, और जो बुरे होंगे उनके बारे में बुरी वाली वीडियोस बनाऊँगा। सो सिंपली मैं एक कॉन्सेप्ट बता दूं payment gateway का, तो देखो सबका सेम ही कॉन्सेप्ट है। वो आपसे पेमेंट लेगा, आपके बैंक अकाउंट में सेटल्ड कर देता है within some few days, T plus जो भी डेज का उनका सेटलमेंट साइकिल होगा उसके अकॉर्डिंग आपके बैंक में ये विड्रॉ कर देता है जो भी फंड आप यहाँ से आप किसी से किसी की वेबसाइट के थ्रू लो चाहे कहीं से भी लो। तो अब दूसरी जो सवाल आती है लोगों के मन में आती है वो क्या है, वो है फीस से रिलेटेड, ठीक है। पहले हम वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। CashFree same like Razorpay, Instamojo, सबका सेम कॉन्सेप्ट है। अगर आप पुराने वक्त की बात करो, मैं दो साल पहले की अगर बात करूँ जब मैं बिजनेस में नया नया आया था, तो उस टाइम पे एक इकलौता ऑप्शन मेरे को पेपाल दिखता था कि मैं इंटरनेशनली पेमेंट ले लूँ, तो पेपाल ही यूज़ करना पड़ता था। कुछ सम टाइम के बाद इंडिया में पेपाल काम करने लगा, बट फ्यू मंथ के बाद वो भी बंद कर दिया कि विद इन इंडिया, इंडिया के ही पेपाल अकाउंट में पेमेंट नहीं ले सकते। तो सारा का सारा एक धंधा चौपट होने वाली बात आ गई कि अब दो तरह का गेटवे यूज़ करना पड़ गया कि एक तो इंटरनेशनली पेमेंट ले लें हम पेपाल से, और विद इन इंडिया लेना हो तो आपका पेयू हो जाता था उस टाइम पे, और भी सा, कई सारे सिस्टम्स आते थे, लेकिन वो सब ट्रस्टेड नहीं थे, बहुत ही वॉश्ड थे, ठीक है। लेकिन दो साल के अंदर में इतनी अच्छी डेवलपमेंट हुई है पेमेंट गेटवेज के अंदर। आप रेजर पे को ले लो, इंस्टामोजो को ले लो, CashFree को ले लो, और अभी दो चार और हैं उनके बारे में भी मैं धीरे धीरे वीडियोस बनाऊंगा। तो इन सब ने एक कंपटीशन शुरू कर दिया और कंपटीशन के बाद रिजल्ट ये निकल कर आया कि हम बेस्ट हैं, हम बेस्ट हैं, ठीक है। तो चलिए आइए अब फीस की बात कर लेते हैं कि CashFree के ऊपर फीस क्या लगनी है, क्या प्राइसिंग है इनका। तो देखो payment gateway के रूप में अगर आप यूज़ करते हो तो इसके ऊपर 1.90% पर ट्रांजैक्शन आपका चार्ज होगा। यदि आप पेमेंट लेते हो वीज़ा के थ्रू, मास्टर कार्ड के थ्रू, मैस्ट्रो कार्ड के थ्रू, गूगल पे के थ्रू, अमेजॉन पे के तरफ से, फ़ोन पे, आईसीआईसीआई या फिर नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हो दोस्तों, तो 1.90% यानी कि 1.90% का ट्रांजैक्शन अमाउंट आपको एज अ फीस देना होगा। यदि आप यूपीआई और रुपए कार्ड से ट्रांसफ़र लेते हो तो 0% का ट्रांजैक्शन लगता है। वहीं अगर हम बात करें pay later and cashless EMI के ऊपर तो 2.5% का पर ट्रांजैक्शन फीस लगना है आपका, जिसमें कि शामिल है e pay later, Ola money, ICICI bank का, फ्लेक्स मनी, जेस्ट मनी, कोटक और HDFC bank, ठीक है। उसके बाद इंटरनेशनल कार्ड्स में ये वीज़ा और मास्टर कार्ड दोनों को ही सपोर्ट करता है और 3.5% प्लस सेवन रुपीज़ का आपको यहाँ पे टैक्स देना पड़ेगा। अगर मैं इसको कंपेयर करके देखूँ रेजर पे के साथ तो ये महंगा है थोड़ा, लेकिन ओवरऑल ठीक ही है।
थ्री परसेंट के आसपास उस पर आपको इंटरनेशनल पेमेंट देना पड़ता है। और विद सम टाइम अगर आपका ट्रांजेक्शन अमाउंट ज़्यादा होता है रेजर पे के ऊपर तो आपको वो लोग ऑफर भी देते हैं, वो थ्री परसेंट से दो परसेंट तक लेकर चले आते हैं। तो it all depends on the transaction amount whatever you made on through this site, ठीक है। अब स्टैंडर्ड पेमेंट गेटवेज की अगर हम बात कर लें तो अगर कोई पे, पेटीएम से करता है या पेपाल से करता है तो उसकी अलग अपनी फ़ीस लगती है, इनके तरफ से कोई फ़ीस नहीं लगती है। 2.95% पर ट्रांजैक्शन लगेगा यदि आपके पास अमेरिकन एक्सप्रेस और डिनर क्लब्स के कार्ड अवेलेबल हैं दोस्तों तो, ठीक है। ये तो हो गई एज अ payment gateway आप लेते हो तो। पे आउट्स में क्या लगेगा, अब देखो पे आउट अगर आप ट्रांजैक्शन अमाउंट एक हज़ार तक का होता है तो I am P S ये दो ढाई रुपये ले लेते हैं, एन ई एफ टी के नाम पे वन पॉइंट सेवेंटी फाइव रुपीज़ आपसे ले लेते हैं और यू पी आई ट्रांसफ़र के नाम पे ये लोग आपसे थ्री रुपीज़ ले लेते हैं। वहीं अगर ये एक हज़ार से दस हज़ार के बीच की ट्रांजेक्शन है तो पाँच रुपये, वन पॉइंट सेवेंटी फाइव, सिक्स, ऐसे ऐसे इनका चलता रहता है, ठीक है। तो आप पे आउट के रूप में भी आपको यहाँ पे पेमेंट देना पड़ता है। कैशग्राम ये अलग ही सिस्टम है कैशग्राम का। Auto collect, bank account verification two point five fifty पैसे रुपये आपके पर वैलिडेशन ऑफ आपका जो भी यूपीआई ट्रांजैक्शन अमाउंट होगा या फिर बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन होता है, इसमें ये लोग लेते हैं। सब्सक्रिप्शन अगर आप सेल करते हो तो ये प्राइसेस है आपकी two point two five percent cards के ऊपर, फाइव रुपये प्लस फाइव रुपये ऑन ई मैंडेट के ऊपर और बाकी सबके ऊपर अलग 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 चीज़ें हैं। तो ये सब आपके काम की नहीं है, जो हमें आज देखना है वो एज अ payment gateway देखना है। तो चलिए शुरू करते हैं, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की तरफ चलते हैं। और कई सारी ट्रस्टेड वेबसाइट्स हैं जो ऑलरेडी इसे यूज़ कर रही हैं, उनका नाम यहाँ दिया हुआ है, book my show, Echo, big basket, H D F C, life space और भी जोमेटो, कई सारे आपके जो गेटवेज आते हैं ये लोग यूज़ कर रहे हैं एज अ payment gateway अपने ऊपर इन इन their business. तो चलिए अब हम लोग रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की तरफ बढ़ते हैं और क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक कर देते हैं। तो जैसे ही हम क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे, it will ask your email address और पासवर्ड। तो ईमेल एड्रेस मैं अपना डाल लेता हूँ। ध्यान रखिए जो सामने ईमेल एड्रेस आपको डिस्प्ले हो रहा है इसके ऊपर आप मुझे किसी भी बिजनेस रिलेटेड ईमेल्स को भेज सकते हैं। यदि आपको कोई दिक्कत हो रही हो, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो रहा हो, तो आप इस ईमेल का इस्तेमाल करके मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। याद रखें पासवर्ड चूज़ करते समय कुछ कैपिटल लेटर्स और कुछ स्मॉल लेटर्स के साथ स्पेशल कैरेक्टर्स का भी आपको इस्तेमाल करना पड़ सकता है। That is very important. और पासवर्ड सिक्योरिटी को लेकर भी ये इंपॉर्टेंट स्टेप्स होते हैं। अब हम कंटिन्यू पे क्लिक क्लिक कर लेंगे, यानी कि प्रोसीड के ऊपर। और जैसे ही हम प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे ये हमारा फ़ोन नंबर मांगेगा, तो फ़ोन नंबर हम इसे देते हैं।
अब ये आपसे आपका वेबसाइट लिंक मांगेगा, तो मैं वेबसाइट लिंक में अपनी ऑफिशियल वेबसाइट को डाल देता हूँ जो कि एज अ बिजनेस में रजिस्टर्ड हूँ, लीज माई होस्ट। और उसके बाद मंथली ट्रांजैक्शन पूछ रहा है तो एक से दस लाख के बीच का मैं डाल देता हूँ और नेक्स्ट पे क्लिक कर लेता हूँ। अब मैं क्या क्या देख रहा हूँ CashFree के ऊपर, क्यों मैं CashFree को यूज़ करना चाहता हूँ, ये आपसे यहाँ पे पूछेगा। तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है। I am looking for payment gateway for website और एप्लीकेशन। क्या आपको अपने वेबसाइट और एप्लीकेशन में एज अ payment gateway से यूज़ करना है, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल पेमेंट्स लेना है, सब्सक्रिप्शन पेमेंट आप सेल करना चाहते हो, अकाउंट, बल्क, आउटलेट, कुछ भी आप यहाँ पे करना चाहते हो, एज पर your requirement आप यहाँ चूज़ कर लेना। मैं तो कई सारे चीज़ों को चूज़ कर लूँगा, तो आप भी चाहें तो कर सकते हैं। और कंप्लीट साइन अप पे क्लिक कर लीजिएगा दोस्तों। जैसे ही आप कंप्लीट साइन अप पे क्लिक कर लेंगे, ये आपके सामने एक डैशबोर्ड खुलकर आ जाएगा where it is it is saying कि ये भी टेस्ट एनवायरनमेंट है और आपको स्विच टू प्रोडक्शन पे क्लिक करके अपने प्रोडक्शन की तरफ आगे बढ़ जाना है। और ये ईमेल भेजा है जिसे कि मुझे वेरीफाई करना पड़ेगा, तो मैं ईमेल को वेरीफाई कर लेता हूँ तुरंत, जब तक कि आप आगे के स्टेप्स को ज़रूर देखिए। फाइनली दोस्तों मेरा जो ईमेल है वो वेरीफाई हो चुका है और ईमेल वेरिफिकेशन के बाद ये आपको रीडायरेक्ट कर देगा डैशबोर्ड की तरफ, जहां आपको एक बार लॉगिन करना होगा। तो हम लोग वापस से लॉगिन कर लेंगे अपने अकाउंट को और आगे बढ़ लेंगे। तो अभी ये आपको डैशबोर्ड की तरफ लेकर चला जाएगा। अब यहाँ पर आपसे जो अगला स्टेप होता है, पहले दो स्टेप्स में ये आपका अकाउंट खुलता है। यहाँ पे पहला होता है ईमेल वेरिफिकेशन, सक्सेसफुली यहाँ पे मेरा हो चुका है। अब दूसरा होता है activate account. We required for more details to help you to get started with your account. It takes up maximum of 48 hours to complete the account activation. तो यही वो पल होता है जहाँ पे आपसे अकाउंट की डिटेल्स और बाकी चीज़ें मांगी जाती हैं। तो वो हम लोग यहाँ पे देखते हैं क्या-क्या चीज़ें मांगेगा। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक्सप्लोर our products में इन्होंने दिखा रखा है कि what they have. So simply they have payment gateways, जो कि हम 100% उसी के लिए आए हैं। तो टेस्ट एनवायरनमेंट में एक बार हम टेस्ट करके देखेंगे। अभी पे आउट है, send payments instantly to any bank account, तो किसी के भी बैंक अकाउंट में आप भेज सकते हैं यहाँ पे पे आउट्स। उसके बाद अगला आता है auto collect match inbound payments to customer automatically using virtual account and virtual UPI IDs. Seller suites है यहाँ पे, कैश ग्राम में काफ़ी कुछ इन लोगों ने दे रखा है। एक बार टेस्ट इन्वायरमेंट में हम देख लेते हैं पेमेंट गेटवेज को कि ये कैसा दिखता है। और सर्वे हमें लेने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। तो हम लोग सिंपली अब इनका टेस्ट अकाउंट देखेंगे। मेन्यू आप यहाँ दे सकते हैं, ऑटो कलेक्ट यहाँ पे दिख रहा है पेमेंट गेटवेज के रूप में, ट्रांजैक्शन सेटलमेंट या पेमेंट लिंक का ऑप्शन आपको दिख जाएगा जहाँ पे हमें पेमेंट लिंक को जनरेट करना है। डिस्क्रिप्शन, डेमो, कितना रुपए चाहिए तो हंड्रेड रुपीज़ का ये इनवॉइस है, कब एक्सपायर हो जाएगा, ईमेल। तो आपको कुछ याद आ रहा होगा तो रेजर पे भी बिल्कुल ऐसा ही आपको एक इंटरफेस देता है जिसमें कि वो बताता है कि आपका पेमेंट किस लिए लेना है, अमाउंट क्या है, लिंक एक्सपायर होगा या नहीं होगा, कस्टमर की क्या डिटेल है, ईमेल आईडी क्या है, उसका नाम क्या है। मोर ऑप्शंस में अगर आप देखेंगे तो और भी फंक्शन यहाँ पे दिखाएगा आपका, लाइक इनवॉइस आईडी क्या है या लिंक आईडी क्या है। अब यहाँ क्रिएट हम क्लिक क्लिक कर लेते हैं दोस्तों। जैसे ही क्रिएट पे क्लिक करेंगे, I think so यहाँ पे एक मोबाइल नंबर मांग रहा है, तो यहाँ पे मैं अपना एक मोबाइल नंबर डाल देता हूँ। उसके बाद आपको इसे सिंपली क्रिएट एंड सेंड पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपका ये क्रिएट हो जाएगा और ये आपका पेमेंट लिंक है जो अभी मैं दूसरे बॉक्स में खोल रहा हूँ। तो देखने में बिल्कुल ही आपको रेजर पे के जैसा ही दिखेगा, सेम टू सेम है। अब यहाँ पे यूपीआई आईडी, वॉलेट्स का ऑप्शन दे रहा है, आप जैसे चाहें वैसे वहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका टेस्ट इन्वायरमेंट में, यानी कि हम लोग एक बार टेस्टिंग पर्पज से देख रहे हैं। अगला आपका स्टेप आता है account activation, that is very important, और उसी को मेन मेनली आपको देखना होगा और अकाउंट को वेरीफाई कराना होगा। तो इनिशिएट अकाउंट एक्टिवेशन पे हमें क्लिक कर लेना है और जैसे ही करेंगे यहाँ पे तो आपसे क्या क्या मांगेगा देखो, मैं आपको डायरेक्टली दिखाता हूँ। यहाँ पे कंट्री ऑफ ओरिजिन मांग लेगा, किस कंट्री से आप ऑपरेशन करना चाहते हैं, बिजनेस को रन करते हैं। उसके बाद आपका पूरा नाम मांगेगा, बिजनेस टाइप में क्या है, इंडिविजुअल हो, एलएलपी हो, पार्टनरशिप हो, प्राइवेट लिमिटेड हो, प्रोपराइटर्स हो या फिर सोसाइटी, ट्रस्ट, क्लब्स, एनजीओ और एसोसिएशन हो। यहाँ पे एक चीज़ समझ लीजिएगा, आप लोग कमेंट करके पूछते हैं मुझसे कई बार, अगर आपका कोई भी बिजनेस रजिस्टर्ड नहीं है और आप एक स्टार्टअप हैं तो यू कैन चूज़ इंडिविजुअल, और अगर आप एक एमएसएमई रजिस्टर्ड हैं तो यू कैन चूज़ प्रोपराइटर, और बाकी सारे कैटेगरीज तो आपको खुद ही पता होगा यदि आप रजिस्टर्ड यूज़र होंगे तो। तो अगर आप नॉन रजिस्टर्ड हैं तो यू कैन चूज़ इंडिविजुअल्स, और अगर प्रोपराइटरशिप है आपके पास तो you can choose partner proprietorship, like it is known also known as MSME. अब इंडस्ट्री टाइप में पूछेगा बी टू बी है, डिजिटल गुड है, ई कॉमर्स है, क्या सेल करना चाहते हो दोस्तों, किस टाइप का आपका बिजनेस है। तो यहाँ पर अपने बिजनेस को देख लेना। एजुकेशन वाले अगर ऐप बनवा रहे हो तो एजुकेशन चूज़ कर लोगे, बाकी चीज़ों में आप अपने हिसाब से चूज़ कर ही लोगे। बिजनेस का नाम क्या है, कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, और आपके वेबसाइट का यूआरएल क्या है, या फिर ईमेल यानी कि ऐप का लिंक क्या है। बिजनेस एड्रेस आपका नेक्स्ट में पूछेगा, आपको अपना यहाँ पे एड्रेस डालना होगा, जिसमें कि एड्रेस हो गया, पिन कोड हो गया, सिटी हो गया, स्टेट हो गया।
बैंक डिटेल्स में आपको जहाँ पे आप सेटलमेंट चाहते हो अपने प्रोसेस को, लाइक अपने वेबसाइट पे पैसे लिए तो उसे आप जिस अकाउंट में ट्रांसफर्ड होना चाहते हो उस बैंक की यहाँ पे डिटेल्स आपको डालनी होगी। केवाईसी इन्फॉर्मेशन अगला स्टेप आता है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जहाँ पर आपको प्रोप्राइटर का पैन मांग रहा होता है कि आप, आपका जो पैन एड्रेस है वो आप यहाँ पे डालोगे। G S T I N number is an optional because कई सारे ऐसे प्रोप्राइटर होते हैं जो कि G S T register, G S T register नहीं करवाते हैं ड्यू टू ट्वेंटी लैक्स की एक लिमिट होती है, आप बिजनेस कर रहे होते हैं ऑनलाइन तो उसे देखते हुए कई लोग नहीं करवाते हैं। तो यहाँ पर आप जीएसटी अगर है तो भी आप रजिस्टर कर सकते हैं और नहीं है तो भी आप रजिस्ट्रेशन अपने आप को कर सकते हैं। आईडी प्रूफ में आपका आइडेंटिटी प्रूफ में क्या क्या है, पासपोर्ट हो सकता है, ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, वोटर आईडी हो सकता है, उसकी आपको यहाँ पे फ़ोटो अटैच करनी है। और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट किसका, तो एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको यहाँ देना होगा, क्योंकि मैंने जो ऑप्शन चूज़ किया है दैट इज़ प्रोप्राइटरशिप। अगर मैं इंडिविजुअल चूज़ कर लूँगा तो यही ऑप्शन बदल जाएंगे मेरे लिए। तो अभी आप देखिए इंडिविजुअल का पैन नंबर मांग देगा और आईडी प्रूफ यानी कि आपका जो भी वोटर आईडी पासपोर्ट आपके पास है वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और अगर आपके पास कैंसिल्ड चेक है तो वो आपको यहाँ पे देना ही होगा, चाहे आपके पास है चाहे नहीं है। अगर सेविंग अकाउंट है तो सेविंग अकाउंट का एक चेक लेकर से कैंसिल कर देना। कैंसिल कैसे करते हैं ये भी मैं किसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा, ताकि आप लोग चेक कैंसिल करने में भी गलती ना करें। और अगर आपके पास करंट अकाउंट है तब तो आप लगाओगे ही लगाओगे, ठीक है। उसके बाद आप सबमिट पर रिव्यू पर क्लिक कर दोगे और आपका अकाउंट जो है वो रिव्यू के लिए चला जाएगा and it will take up to like forty eight hours से सेवेंटी टू आवर्स का ये लोग समय लेते हैं। उसके बाद आपका अकाउंट जो है वो वेरीफाइड हो जाता है। Then you are good to go and you are good to start your business online and you can collect your payment as much as you as much as you want to collect on the website और एप्लीकेशन। ठीक है दोस्तों, सो फिर मिलूंगा अगली वीडियो में कुछ नए रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के साथ, किसी नए पेमेंट गेटवेज के साथ। तब तक आप सभी ने मेरी वीडियोस को देखा, video pasand aayi हो तो लाइक शेयर कमेंट करना वीडियो को मत भूलिएगा। आप सभी का थैंकफुल हूँ कि आप लोगों ने यहाँ तक मुझे सुना, अगर आप सुन रहे हैं तो। और पसंद नहीं आई हो तो डिसलाइक ज़रूर कीजिएगा और डिसलाइक का रीज़न ज़रूर बताइएगा कि क्या पसंद नहीं आया, so that I can improve my videos quality और आपको और भी अच्छी मैं वीडियोस लेकर आ सकूं। बनाना बहुत कुछ चाहता हूं लेकिन समय का बहुत ही दिक्कत हो जाता है और समय के कारण मैं बना नहीं पाता हूं दोस्तों। तो फिर मिलता हूं, तब तक आप सभी का धन्यवाद। बाय बाय, जय हिंद दोस्तों, स्टे सेफ।